असलाम लेकुम गाइज, वेलकम टू मैं चैनल, इलेक्ट्रोनिक डिवाइसिज अनेलिसित तो दोस्तो आज हम डायोड की स्पेसिफिकेशन के बारे में पढ़ेंगे तो इससे पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताके आपको हमारी क्रियेटिव वीडियो सबसे पहले मिल सकें तो गैस, अपने लेक्ट्र स्टार्ट करते हैं यहाँ आप देख सकते हैं कि डायोड की स्पेसिफिकेशन क्या होती है इसका मतलब यह है कि डायोड की स्पेसिफिकेशन वो होती है कि डायोड को हमने किस चीज़ से प्रोटेक्ट करना है जो मैनफेक्चरर हमें स्पेसिफिकेशन दे देता है कि इस वैल्यू से आपने उपर नहीं जाना यानि इस values उपर का आपने डायोड नहीं लगाना या resistor आपने इस values से ज्यादा नहीं लगाना ताकि आपके डायोड को effect ना हो सके या डायोड आपका breakdown region में ना चला जाए तो अभी हम पहली type के बारे में बढ़ते हैं तो guys पहली specification यह है कि in forward condition of the diode you have to see the forward current rating of the diode इसका मतलब यह है कि जब डायोड forward condition में हो तो आपको डायोड की forward current rating देखनी पड़ेगी इसका मतलब है कि अगर आपने current यानि आपके circuit से current उसकी forward current rating से ज्यादा गुजर रहा है और डायोड आपको forward bias है तो आपको डायोड breakdown region में चला जाएगा तो यह आपकी एक specification है इसके बारे में आप एक numerical देखते हैं जोटा सा दोस्तों आप देख सकते हैं यह एक simple circuit है जिसमें 10 volt की बैटरी लगी है 9.7 वोल्ड यहां पर drop होंगे तो रिजिस्टर पर यकीन है 9.3 वोल्ड आ जाएंगे 9.3 वोल्ड अगर 9.3 वोल्ड यहां पर आ रहे हैं तो इस रिजिस्टर की वैल्यू मलूम हो सकती है क्योंकि forward current rating 50 मिलियंपेर है तो simply with ohms law तो as per ohms law आपने हमने आर जिकल्ड वी वोल्ड आई 9.3 वोल्ड फिफ्टी मिलियंपेर तो 0.18 किलो हम आ गया है आंसर तो आप देख सकते हैं रिजिस्टर जो होता है वो current के इंवर्सली प्रपोर्शनल होता है तो अगर रिजिस्टर की वैल्यू बढ़ी होगी की value small होगी तो हमें current 50 मिलियंपेर से कम चाहिए तो हमें resistance की value 0.186 से हमेशा बड़ी लगानी पड़ेगी अगर आप 0.16 से छोटी लगा देंगा तो डायोड आपका breakdown region में चला जाएगा ये एक simple practice problem थी अब हम दूसरी टाइप की दर जानिब चलते हैं तो दूसरी specification जो manufacturer हमे प्रवाइड करता है वो है reverse bias condition में peak inverse voltage तो जब भी आपका diode reverse bias condition में होगा तो आपको इसके peak inverse voltage देखने होंगे कि reverse case में इसके cross कितने voltage drop हो सकते हैं इस case में 200 volt की battery लगी है तो कम असकम 200 volt से ज्यादा इसकी PIV rating होनी चाहिए अगर 200 volt से कम होगी तो आपका diode breakdown region में चला जाएगा यह एक simple practice problem थी जो इसके इस पर depend कर रही थी तो हम तीसरे point की तरह जानिब चलते हैं कि तीसरे specification कौन सी है तो आप जानते हैं कि reverse bias condition में जब diode का depletion region wider होना शुरू हो जाता है तो वो capacitance और as a capacitor behave करता है जिसको vericap और varector diode भी हम कह सकते हैं तो एक special type का diode होता है जो आप मैं बना कर आपको दिखाता हूँ reverse condition में depletion region wider हो रहा है और vericap और varector diode का symbol यह होता है कि उसके अगर capacitor लगा दिया जाता है कि वो जिसके diode की past tense को show करता है तो चोती type की जानी चलते हैं दोस्तो चोती specification होती है reverse recovery time जब आप किसी technology को देखते हैं तो आप चाहते हैं कि हमारी technology हाई हो और कम वकत ले कि हमें output जल्दी मिल जाए तो diode की reverse recovery time पर भी depend करता है कि diode का model कैसा होता है तो अगर उसकी reverse recovery time जल्दी है और वो जल्दी अपने आपको recover कर लेता है तो अगर उसकी trr बहतेर है और जल्दी output दे देता है तो इसका मतलब है उसकी reverse recovery time अच्छी है तो इसकी बारे में हम कैसे प्रेवर करते हैं हम देखते हैं तो दोस्तों अगर हम यह information दे दी जाए कि reverse recovery time एक डायोड का one nanosecond और एक one microsecond हम किसको prefer करेंगे तो आप देख सकते हैं हम बिलकुल prefer one nanosecond वाले को करेंगे क्योंकि बहुत जल्दी हमें reverse recovery time दे रहा है यानि बहुत जल्दी हमें output फ्राम कर रहा है तो हमें पहले यानि reverse recovery time nanosecond वाले को prefer करना पड़ेगा तो दोस्तों यह question है जो आप मुझे comment box में बताएंगे कि इसका answer क्या होगा अब हम किसको prefer करते हैं जो time high technology low या time low और technology high तो हम इन दोन में से किस point को ज़्यादा prefer करते हैं point one को या point two को आप इसको comment box में बता सकते हैं दोस्तों हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजेगा और बेल आइकोन को जरूर प्रेस कर लीजेगा तो दोस्तों end of this video अलाफिस